Hey everyone, this is Shani Dinani and I welcome you all to Magnet Brains Hindi एक ऐसा चानल जहां आपको मिलती है क्लास 6 से लेके क्लास 12 तक की स्कूल एड़ुकेशन बिल्कुल फ्री ओफ कॉस्स यानि बिल्कुल भी ऐसा नहीं होने वाला है कि आप एक दो वीडियोस देखोगे उसके बाद आपको बाकी कोर्स कंप्लीट करने के लिए कोई पेमेंट करनी पड़ेगी या कोई package purchase करना पड़ेगा नहीं ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला क्यों विजिट करना है वह सब में बताऊंगे आपको बढ़काब इस वीडियो के अन्थ में अल्सो अगर किसी को जानते हो या खुद भी अगर NTSC Olympiad जैसे एक्जाम की प्रेटरिशन करना चाहते हो तो वो भी आप magnet brain से बिना किसी payment के कर सकते हैं So this is all about what you can study Now let's discuss कि भी आज की वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले तो देखिए जैसे कि आप सब जानते हैं कि हम अभी complete chapter revisions कर रहे हैं तो आपके book में एक और chapter given है which is Mijbil the Otter यह आपके book का 8th chapter है और इसी का हम complete chapter revision देखने वाल है बड़ अगर ध्यान से देखो तो आप देख सकते हो कि part 1 लिखा हुआ है within the brackets इसका मतलब क्या है देखो यह जो chapter है ना इसको खुद 4 parts में divide किया गया है और ऐसा नहीं है कि मतलब different stories है same story को 4 parts में divide करके दिया हुआ है now these 4 parts are very lengthy यानि बहुत जादा बड़े-बड़ी stories है इसलिए मैंने क्या किया है ना इस पूरे complete chapter revision को दो भागों में divide कर दिया है तो आज हम करेंगे 1st और 2nd story का discussion और next video में आपको मिल जाएगा इसका 3rd और 4th part इस तरीके से आपके 2 parts में आपका complete chapter revision भी complete हो जाएगा और आप इतना बड़ा वीडियो देख देख कैसे भी नहीं सोच चुके अरे बहुत आपने कितना बड़ा chapter है तो दो different videos I guess अच्छा एडिया है राइट So part 1 है यह ध्यान रखिएगा यह पूरा complete नहीं हो जाता है इसके बाद भी एक और वीडियो है जो आपको देखनी पड़ेगी ताकि आपको आगे की story पता चल सके So सबसे बहली बात यहां हम बात कर रहे है Mijbill the order chapter की यहां पर word है Mijbill जो की एक नाम है It's a name और order जो है वो इस तरीके का दिखने वाला animal है तो यहां पर जो author है ना वो एक order पालने वाले है एक order को as a pet रखने वाले है Generally जब आप pets की बात करते हो आपके दिमाग में क्या आता है भी आप रप होगे कोई dog, कोई cat यहां फिर आप कोई bird रख लेते हो यूनो बड़ आप कभी भी ऐसा नहीं देखते हो कि आप author यहां इस तरीके का कोई animal है जैसे pet रखते हो बट यहां पर author जो है वो एक pet रखने वाले है और वो होने वाला है एक order जिसका नाम रखेंगे यह Mijbill यहां फिर इसको Mitch भी बोलेंगे यहां फिर इसको Mitch भी बोलेंगे यहां प्लिकल शॉर्ट में होता ना जो बिलकल यह ताइप्स का तो Mitch बिलकु बना देंगे Mitch clear? ओल्राइट चलो तो हम इस chapter को फटावर्ट से start करते हैं बहुत ही प्यारी स्टोरी है और आपको बहुत मज़ा आने वाला है इस author के बारे में और author की life कैसे change हो गई उसके बारे में जानने के लिए clear? ओल्राइट चलो सबसे पहला part जो है वो हम start करते हैं ऐसे आपको parts given है 1,2,3,4 तो हम 1st और 2nd आज की वीडियो में करेंगे 3rd or 4th नेक्स वीडियो में करेंगे author traveled in the new year of 1956 to southern Iraq तो जो author है जिन्होंने ये chapter लिखा है वो new year के time पे गए है यानि कि बिल्कुल जो नया साल start हुआ है उसके starting के दिनों में गए है किस year के 1956 के कहां? southern Iraq की तरफ ठीक है? तो southern Iraq की तरफ गए है वो travel किया उन्होंने new year के बिल्कुल beginning में 1956 के थोड़ा time beginning में by then it had crossed my mind I should like to keep an otter instead of dog और तब तक point sorry author कहते हैं कि तब तक मेरे दिमाग से बात जा चुकी थी होकर pass on हो चुकी थी कि मुझे एक dog की जगा एक otter को as a pet रखना चाहिए तो ऐसा है कि पहले dog रह चुका एक pet author का और अब वो it is no more तो अब उनको लगता है कि मुझे na otter को as a pet रखना चाहिए यह जो chapter है ना इसमें आपको बहुत सारे difficult words मिलेंगे बहुत बहुत सारे तो बिल्कुल कोशिश करनी है कि ध्यान से आपको हर एक word का meaning समझना है ताकि आपको कोई without ना रहे जब आप आंसा स्वगेरा लिखो क्लिया तब तक तो भाईया यह हो चुका था कि उनको दिमाग में बहुत उनके दिमाग से जाके होके जाचुकी थी कि उनको dog की जगह एक otter को pet रखना चाहिए क्यामस फियरना एक जगे है जहां पर रहते है यह जो author है और वो जो जगे है वो बिल्कुल पानी से घिरी हुई है रिंक्ड मतलब चारो तरव ऐसे circle हो बिल्कुल पानी है और यह पानी जो है जो author जहां पर रहते है ना उनके घर से बस थोड़े से distance पे है तो उस distance को कहेंगे stones throw distance क्या कहेंगे stones throw distance यानि मतलब आप एक पत्थर फेक दो रूतना जो distance है कितना सा हुआ distance तो short distance को कहते हैंगे तो चोटे से distance पे हैं और यह बहुत है बढ़िया सा एक तरीका रहेगा बहुत ही बढ़िया सी जगे रहेगी otters के लिए यहाँ पर क्योंकि otters को पानी में रहना बहुत पसंद है तो इसलिए यह जगे chemosphere ना is perfect otter को रखने के लिए और यह experiment करने के लिए otter को as a pet रखना चाहिए पालतु जानवा रखना चाहिए वो चीज भी author को बड़ी exciting लग रही है clear? alright चलो सबसे पहले तुम्हें आपको बता देती हूँ यह सारे जो इतने प्यारे-प्यारे words है उनका meaning सबसे पहले crossed my mind को पढ़ लेते हैं this means a thought crossed my mind मतलब क्या चीज गुजरी आपके दिमाग से एक thought एक आपने जो भी विचार किया है came into my mind तो poet, sorry, author यहां कहना सार है कि एक विचार जो है उनके दिमाग से होकर गुजरा एक विचार जो मेरे मन से गुजरा उसे कहा है क्या भी? crossed my mind next आता है otter otter क्या है? एक animal है? कौन सा animal? a mammal with four legs and short brown fur that swims well and eats fish जिसे हिंदी में उद्बिलाओ कहते है ठीक है? तो otter एक mammal है, clear? और इसके चार legs है चोटी से बिल्कुल brown color का फरी सा आप skin होता है और यह बहुत अच्छे से swim कर लेता है पानी में और फिश वगरा खाता है इस तरीके का दिखता है otter so cute, right? तो यह है जो author अप, you know, as a pet रखने वाला next आजाते है, a stone's throw this means a very short distance यानि थोड़ा दूर एक छोटा सा distance जिसे हम कह सकते हैं थोड़ी ही दूरी पर उसे कहेंगे stone's throw distance और eminently मतला बहुत जादा यानि very या highly या कहोगे अत्यन तो यह बहुत ही बढ़िया अत्यन्त, खुबसूरत, एक number spot है जहां पर otter को, you know, रखा जा सकता है as a pet, clear? ओल्राइट, चलो author है Gavin Maxwell आपको ध्यान में रखना है नाम पिकस कभी ऐसा हो सकता है कि आपको Gavin नाम दे दे आगे जाके so please keep in mind कि कि किस ने लिखा है यह कहानी Gavin Maxwell ने beginning of 1956, after the author's dog passed away travel to southern Iraq तो भही जो author है, वो 1956 की बिल्कुल beginning में जब author के जो dog थे, जो pet थे उनकी death हो गई उसके बाद वो वहाँ जाते हैं कहाँ पर? southern Iraq wanted to keep an author instead of dog as a pet और इस बार वो एक author को आज़ा पैट रखना चाहते थे बल्कि dog को नहीं keeping an author at Camus PNR बहुत ही बढ़ी आइडिया है यानि Camus PNR बहुत ही बढ़ी जगे रहेगी author को रखने के लिए क्यो? because Camus PNR was surrounded by water which was close by क्योंकि उनके घर के थोड़ी distance पे पूरा पानी पानी है तो definitely यह बहुत ही बढ़ीया spot रहेगा author के लिए वो खुश भी रहेगा clear? alright, चलो अब इसी को हिंदी में पढ़ते हैं तो लेखक है गेविन Maxwell 1956 यानि 1956 की शुरुआद लेखक के डॉक की मृतिव के बाद दक्षिनी इराक की ओर गय डॉक की जगा उद्बिलाव को पालतु जानवर के रूप में रखना चाहते थे इस बार वो नहीं चाहते थे कि वो डॉक को रखे है ऐसा पालतु जानवर इस बार उन्हें डेसाइड कि उन्हां उद्बिलाव यहां ओर को रखा जाए च्छा विचार है क्योंकि च्छा पानी से घिरा हुआ था जो की पास था तो यह बहुत अच्छी जगे हो जाते है कि इसके लिए ओर के लिए तो यह है पूरी कहानी अभी तक मैंने तीन बार बता दिया I hope अब नहीं भूलोगे clear? All right चलो अब आगे रेखते क्या होता है Casually mentioned a friend replied can get one in the tigris marshes They are as common as mosquitoes, often tamed by the Arabs अब ऐसा होता है जब आपके जैसे मन में है कि भी मेको ना ऐसे कोई पेट रखना है तो आप अपने दोस्तों के सामने से casually बोल देते हैं और मैं सोच रहा था क्योंनों भी ओटर को अगले ऐसा पेट तो ऐसे ही casually ऐसी anomaly अंदाज में उन्होंने अपने दोस्त के सामने बात रखी और उनके दोस्त ने जो है उन्होंने भी casually reply दिया कि तुम्हें टाइग्रिस मार्शिस जो जगे है बहां से लेकर आ जाना चाहिए ओटर को क्योंकि टाइग्रिस मार्शिस के यहां पर ओटर इतना ज्यादा कॉमन लिपाया जाता है जैसे कि हमारे यहां मच्छर यानि मच्छर कोई ऐसी कोई बड़ी चीज तो है नहीं कहीं पर अगर ऐसे आप किसी के घर गया है वहां पर एक मॉस्किटो एक मच्छर दिख जाता आपको तो आप ऐसे जो जो कि हो आपर मच्छर सेल्फी लेना से यह मुझे तो नहीं ना बहुत ही कॉमन है ठीक है सब्सक्राइब आपको एक मुझे जन्री और उसको देखने और उसको आंसर देने के लिए उनको जाना था जो मेल यूरॉप से आने वाला है At the consulate general found that author's friend's mail had arrived but that his had not तो जैसे वो पहुँचते हैं consulate general तो वहाँ पर इनको पता चलता है कि भई जो author है मारे उनका mail नहीं आया है बट उनके दोस्त का आ गया है और उनका mail अभी तक वहाँ पर पहुचा नहीं है clear all right सबसे बहले देखते हैं ताइग्रिस मार्शिस का नाम इस तरीके की जगे दिखती है मार्शिस आंड अलॉंग रिवर टाइग्रिस इन इराग तो वही सदन इराग गए हुए वहाँ पर मार्शिस टाइग्रिस नदी की कनारे जो है एक बना हुआ है मार्शिस उससे कहते हैं टाइग्रिस मार्शिस और वहाँ पर otter मिल जाना बहुत ही आसाल है clear okay चलो अब इस suggested should get one from the marshes along the river टाइग्रिस तो जो दोस्त है उन्होंने बोला कि जो river टाइग्रिस के इदर मार्शिस यानि टाइग्रिस मार्शिस वहाँ से तुम otter ला सकते हो otters commonly found there क्योंकि वहाँ पर otters जो हैं बहुत ही आसानी से बहुत commonly दिख जाते हैं generally tamed by the araps क्योंकि वहाँ के araps ज तक clear हो गई आपको 1956 के beginning में यह जाते हैं कहा साधन इराग इस बारन की दिमात में चल रहा है कि मैं डॉग नहीं बल्कि एक otter को आजब पैट्रक हूं यही बात वह बहुत ही casually अपने friend के सामने रखते हैं friend advice करते हैं टाइग्रिस मार्शिस के यहां से ले लो otter क्योंकि वह एक उद्बिलाव को पालतु जानवर की रूप में रखने का अपना इरादा एक दोस्त के साथ साजह किया मित्री ने सुझाओ दिया टाइग्रिस नदी की किनारे मार्शिस से एक प्राप्त करना चाहिए क्या प्राप्त करना चाहिए एक otter उद्बिलाव आम तौर पर वह द्वारा पाले जाते कि वहां पर उद्बिलाव बहुत आसानी से मिल भी जाते और वहां के अराप्स जो है वो उसको पालते भी हैं लेक अगोर उनके दोस्त बसरा जा रहे थे वहां जाकर पाया कि दोस्त का ही मेल आया था उनका नहीं तो वहां पर लेक अगोर उनके दोस 3 days later, nothing had happened तो author जो है वो बही obviously जब कोई पत्रियां मेल नहीं आएगो तो आप उसके लिए जाओगे न, पूछने के लिए आप आंसर चाहोगे तो कि भी है क्या हो गया, क्या नहीं हुआ तो यहां दिया है author cabled to England cable का मतलब होता है आप अपना संदेश भेशते हो, इस तरीके का कुछ होता है system पुराना, जिससे आप अपना संदेश कहीं पर भेज सकते हो 3 days later, nothing had happened तीन दिन हो गया, कोई जबाब नहीं आया जो भी उन्होंने cable किया था जो भी टेलिग्राम के थ्रू उन्होंने पूछा था tried to telephone, call had to be booked 24 hours in advance अभी जैसा थोड़ी phone लगाया, ting ting और आपकी ringtone बजनिया लगी सामने वाले की call or tune, नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता तब के time पे इनको अगर phone लगाना है तो एक दिन पहले, यानि 24 hours इनको पहले ही in advance booking करनी पड़ती थी कि या मुझे phone लगाने, ठीक है So, इनने सोचा चुरो, मैंने cable करा मुझे answer नहीं मिल रहा है, तो मैं call कर लेता हूँ Call करने के लिए इन्होंने 24 घंटे पहले booking की On the first day, the line was out of order तो भे, पहले दिन क्या हुआ? पहले दिन जो lines थी पूरी वो बिलकुल out of order थी, यानि काम ही नहीं कर रही थी तो वो telephone पह बात नहीं कर पाते Second, the exchange was closed for a religious holiday Second day पह कोई छुटी थी, ठीक है, कोई religious holiday था इस वज़ा से बंधी था वहाँ पर, तो बातचीत होई नहीं पाती Third day, another breakdown तीसरे दिन फिर को issue आगया lines में और इस वज़ा से बात नहीं हो पाई Friend left, author arranged to meet him in a week's time Five days later, the mail arrived और अब क्या होता है उनके दोस नहीं बोला कि हम मैं जा रहा हूँ, क्या ही करूँगा है, हापर रुख रुख के तो उनका दोस चले जाते हैं और फिर ये लोग आपस में discuss करते हैं एक हफते के टाइम में ये लोग मेलेंगे और फिर उसके बाद पांच दिन बाद फाइनली इनका mail आ जाता है तो इतना जादा जनजट होता है उसके बाद जाके उनका जो mail है important बोन तक पहुचता है सबसे बहले केबल का मीनिक पढ़ लेते हैं मैं आपको इसका English, Hindi दोनों समरी बताऊंगी So cabled means sent a message by telegraph तो एक होता है cablegram ठीक है उसको बोलते है cable उसके द्वारा संदेश भेजर आता था पहले That is what is cabled करना Clear? All right, चलो Author tried connecting England via telegraph तो वो कोशिच करते हैं कि telegraph के तवारा वो कंटक करें Europe में या जो भी England में ताकि उनको mail आ जाए या उनको पता चल जाए कि मेरा mail नहीं आया मेरे फ्रेंड का आ गया है No response tried connected through a call But कोई response ही नहीं आया कोई जबाब ही नहीं आया तो इनोंने सोच है तो इनोंने सोच है सोलो मैं phone call कर लेता हूँ Call to be booked a day in advance एक दिन पहले आपको booking करनी पड़ती है फिर अगले दिन जाके आपका call लगता है Could not connect with them because of the line not working properly at all Out of order का मतलब क्या है जो lines है यानि की line का मतलब क्या है जो भी बातचीत हो रही है जो cablings है तो वो सारी चीज़े जो है भी काम ही नहीं कर रही है They were out of order Second day a holiday दूसरे दिन छुटी थी तो उस वज़े से बात नहीं हो पाई Third day line suddenly ceased to function और तीसरे दिन एकदम से जो भी lines थी वो बंध हो गई कामी नहीं कर रही है Finally the friend left and they both decided to meet after a week Finally इनका जो दोस्त है वो चला जाता है कोई प्रतिक्रिया नहीं हुई यानि कोई भी जवाब नहीं आया इनका जो भी उन्होंने अपना वाचीत की होगी बढ़ उनको कोई भी एक reply नहीं आया एक call के माध्यम से connect करने का प्रयास किया जो कि एक दिन पहले book करके रखना पड़ता है लाइन ठीक से काम नहीं कर रही या बिल्कुल भी नहीं होने के कारण उनसे संपर्ख नहीं हो सका तो या तो छुट्टी हो गए या फिर connect नहीं हो पा रहा या फिर सारी लाइन्स खराब है और इस एक कर में कोई बात ही नहीं हो पा रही फाइनली दूसरा दिन क्या था भई चुट्टी थी ठीक है तो दूसरे दिन चुट्टी के वज़े से बात नहीं हो पाई तीसरे दिन लाइन अचानक काम करना बंद कर देती है तो इस दिरे धर्डे भी पूरा वेस्ट उजाता है और आखिर में दोस्ट चला गया और उन दोनों ने एक हपते बाद मिलने का पैसला किया उनका मेल आ गया फाइनली अब मेल आ चुका है अभी तक हमें यहीं लग रहा है कि भी ओर्टर का क्या है ना पालने वाले है तो फिर क्या आगी कारी क्याने वाली है तो वह आपको फादा चलेगा सो क्यारी दव मेल टू रीड तो वह मेल अठाकर ले गए अपने बेड्रूम में गए और वहां पर पढ़ने की कोशिश करते है ओविसली क्या है मेल में स्क्वाटिंग अन्द फ्लॉर वाट तो अगर आप एक्ससाइज वगेरा करते हो तो यू हव वर्ड बाउट ठीक है तो स्क्वाट क्या होता है कि आप अपने पूरे गुटने के बले से पूरा बैठते हो फिर उठते हो और उनके जस्ट पास में ले मतलब रखा हुआ था क्या रखा हुआ था एक साक साक किसको बोलते हैं बोरी को यह जो गणी बास होते है इसको हम क्या बोलते हैं साक बोलते हैं इंग्लिश तो वह बहाँ पर बगल में रखा हुआ है उन दो अराप्स के और इट वस क्वर्मिंग यानि कि थोड़ा बहुत से मुव्मेंट हो रह अर्फिर इनकी दोसने इनको सजेशन दिया था न कि यहां से और मिल जाते हैं विकिस यहां पर तो मत्थर जैसे कॉमनली मिलते रहते हैं तो फिर उनने क्या किया एक और भिजवाई दिया और एक नोट था उसमें लिखा था कि यह रहा तुम्हारा ओटर सबसे पहले बता जित की हुआ आपको squatting और squirm का मीनिग Squatting means crouch or sit with one's knees bent and one's heels close to a back of thighs तो आपकी जो heels है, heels समझते हो अभी मैं उपर कर कर नहीं बता सकती है था तो पैर जो है ना आपस असे मोड के बढ़े यातो अपने घुटने के बल, that's it is what a squat वाला position Squatting means twisted about, यानि जो बोरी है जो सक है वो बारबर ऐसे twist हो रही थी पिकाज उसके अंदर ओटर था, clear? All right Author received the mail, went to the bedroom to read it, two Arab men with a sack handed a note sent by his friend Stayed it, order was a gift from him, the author was packed in the sack अभी होता क्या है कि author पो finally mail मिल जाता है, उसे पढ़ने के लिए वो अपने room में जाते है जब वो पढ़ते हैं, एकडम से दो Arab जाते हैं, उनके पास एक बोरी है और वो बोरी थोड़ी बहुत हिल रही है और ये दो Arab men जो है, वो squat वाली position में बैठे हुए है, and suddenly वो उसको देते हैं, ठीक है? एक note देते हैं, जिसमें sort of उनके friend के थुरू एक gift है, which is, head is your order यानि उस बोरी में, उस साक में कौन packed था, order, clear? All right, चलो, इसी को हिनी में पढ़ते हैं, लेकर को mail मिला पढ़ने के लिए बेड्रूम में गए, वो दो Arab आदमी एक बोरी के साथ, अपने दोस द्वारा भेजा गया, एक टिपडी वो ने सौप देते हैं, टिपडी in the sense, note, clear? कहा उद्विलाव उन्ही की देन थी, यानि कि ये gift था, एक present था from his friend, और उद्विलाव क्या है, order, उद्विलाव को बोरे में pack किया रखा गया था, easy, अब order आख चुका है, अब आगे की story तो बहुती बढ़ी है, कि अब क्या क्या, you know, challenges आएंगे, कैसे वो पूरा केयल करन अब आगे क्या होता है, अगर आप ये book open करके पढ़ते हो, अभी अगर चाहो तो अभी अपनी book खोल सकते हो, उसमें बिल्कुल beginning में एक box दिया हुआ है, जहां दिया है कि भई, पैट को पालने के भी कई तरीके होता है, जैसे जब आप कभी भी pet रखने का सोचते हो, आप कि अध़ मुझे रखना है कुग play money, आप ने जानने कैरी क्या करता है, कि मुझे क्याझा है, छुव मुझे सं जाना, होता है कि उनको पता ही कि बहुत कम लोग होते हैं, जो सफ़ल हो पाता है, बिकस आपको पादा ही होता, क्यों को अधको हार टां आर टाम पे जाना थेै तो ये सारी चीज़े जो हैं कि pet को पालना, it's not like just बस cute वाली बात कि oh it's so cute so I want to keep it, नई ऐसा कुछ नहीं है, you have to take care of it, आपको उसका ध्यान रखना पड़ता है, तो वही चीज इस चाप्टर से आपको clear की जा रही है, कि pet को पालने का सिर्फ एकी reason नहीं होना चीज़े, because आप आपको मन है, pet रखने का, नई, आपको pet तभी रखना चाहिए, जब आप तयार हो, इसक्या ध्यान रखने के लिए, जब आपको लगता है कि नई, मैं रखनूँगा उसका ध्यान, क्योंकि खुद का तो ध्यान रखनी पार है, pet का रखेंगे, तो वही सारी चीज़े हैं, जो यहां पर समझाएगे हैं आपको, कभी अगर आपके पास time हो, तो definitely बैट के वो बुक का बिलकुल जो beginning का box हो पढ़ना, वैसे detail explanation में आपको मिली जाएगा, विकास भी पढ़ाओंगी, मैं detail में, अभी revision है तो पढ़ाने की ज़ुरत नहीं है, so if you want, आप definitely पढ़ सकते हो clear, all right, चलो, अब हम बात करेंगे second part की, so we are done with first part, clear हो गया, author कैसे आया, author कौन है, etc, etc, Opening of the sack began a phase of author's life, अब क्या करते हैं, उस बोरी को open करते हैं, ठीक हो, sack को open करते हैं, और author की जिंदकी का एक नया ही बिलकुल phase start होता है, एक नया ही बिलकुल life का होता है, कई बार ऐसी चीज़ों होती है, साब की पूरी life change हो जाती है, तो वैसे ही author की एक नई जिंदकी की शुर कि मेरी जो भी नई life शुरुआत होई है, वो अभी भी खतमनी होई है, और जब तक मैं खतमनी हो जाता हू, in the sense, जब तक मैं इस दुनिया को छोड़के नहीं सला जाता, तब तक ये life ऐसी रहने वाली है, यानि वो इतना ज़ादा attached थे author से, वो आपको definitely clear हो रहा होगा, ठी fixation have since found to be shared by most other people who have ever owned one, अभी यासा लग रहा होगा है, क्या ही चाइनीज भाषा लिख दिया है, तो फट फट से बताते क्यों, थ्राल्डम और fixation, यासा fixation तो clear हो जाएगा, थ्राल्डम ध्यान से पढ़ लो, थ्राल्डम means एक old fashion word है, पुराना type का word है, which means being under the control of, किसी के fixation का मतलब कि एक bond form हो जाना, like a very strong attachment of feeling, एक गहरा लगाव हो जाना, that is what is fixation, like you get fix, इस तरीके से ध्यान में रख सकते हो, तो वही बोल रहा है कि अथ्राल्डम to otters and otter fixation have since found to be shared, तबसे ऐसा लग रहा है कि सभी लोग उसको तरीके से deal कर रहे है, महसूस कर रहे है, वो सब ल वही चीजें जो हैं यहां पर author की life में होने वाली है, clear, okay, चलो, for author, domesticating an author, the beginning of a new face of his life, what is domesticating, आपने कभी पढ़ा हो तो आप बचमन में हमेशा पढ़ते हो, दो तरीके के जानवर, domesticated animals, wild animals, है ना, कुछ, जो पालतू जानवर होते हैं, जो घर में पाल सकते हो, that is what is domesticated, और जो wild होते हैं, जंगली जानवर, तो भी उनको जंगल में ही रहना चाहिए, और यह जो zoo अगयरा की हम चीजे करते हैं, वो गलत है, ठीक है, so for author, domesticating an author, the beginning of a new face of his life, यानि author का धिहान रखना, उसका देखभाल करना, यह सब author का एक, you know, नई जिंदिकी की शुरुआत कर रहे developed deep affection with the author, and definitely वो एक बहुत ही गहरा लगाव महसूस कर पा रहे थे, author के साथ, एक अलग ही उनका affection हो गया था, you know, की मतलब ऐसा लग रहा था को की नहीं है, मतलब author एक बहुत ही जरूरी पार्ट है मेरी जिंदिकी का, only be understood by others who have ever owned by an order, like an order, not by an order, तो यहां भी क्या दिया हुआ है कि बस यह जो एक bond है, affection है, सिर्फ वही लोग समझ सकते हैं, जिन्होंने आज तक कभी एक order को as a pet रखा हो, जैसे कि जब तक आप वैसे तो generally अब भी तो बहुत क्लियर हो जाता है कि yes, अगर आप dogs या cats, you know, अगर इनको रखते हो as a pet, तो definitely एक bond form हो जाता है, और आप अपरेटली वह किसी भी पेट के साथ हो जाएगा, right? It doesn't define कि ऐसा प्रिमावली होना चीए, पर तरिफ डॉग होना चीए, कनाइन होने चीए and everything and sort of that, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, तो वही चीज हैं आपर कि ओटर के साथ भी एक deep bond form हो गया था ओधर का, और इस तरिफ वही लोग समझ सकते हैं, जिन्होंने कभी भी ओटर को as a pet रखा हो, clear? Okay, चलो, लेखक के लेक उद्बिलाव को पालतु बनाना उनके जीवन के एक नए चरण की शुरुआत थी, उद्बिलाव से गहरा लगाव हो गया और केवर उन लोगों द्वारा समझा जा सकता है, जिनके पास कभी भी एक उद्बिलाव रहा हो, यानि जिन्होंने भी आज तक एक भी उद्बिलाव को पाला हो, उनको बहुत ऐसे clear नहीं जाएगा कि ओथर का इतना लगाव क्यों हो गया था, clear? Okay, Creature emerged from the sack onto the spacious tiled floor of the council 8 bedroom, resembled most of all a very small medievally conceived dragon, ध्यान से पढ़ता है, डडड़न यह क्या-क्या लिखके दे लिया है, देखो, पहले दिया हुआ है creature emerged, emerged मतलब एकदम से बाहर आ गया, किस में बन था भई, एक बोरी में बन था, तो जैसी नोंने sack खुला, तो एकदम से बाहर आ जा जाब यह बहुत जदा space है, और tiles का बना हुआ जो फर्ष है, वहाँ पर यह एकदम से बाहर आ जाता है, अब यह room कहा का है, like किसने provide किया है, तो हमें बता है कि जो author है, वो councillate general गए हुए थे, अपने mail की जानकारी जानने के लिए, तो वहाँ पर यह councillate bedroom जो है, वहाँ प नाच कर रहा था, most of all, a very small, एक बहुत ही छोटू से, medievally conceived, यानि medieval period में ऐसा माना जाता था, conceived का मतलब क्या होता है, जैसे preconceived notion, word पता होना चाहिए अपको, pre मतलब कभी भी प्री लग जाया word, मतलब पहले से, conceived मतलब कुछ ऐसा माना क्या है, notion मतलब एक सोच, तो एक पहले होता है कि कोई लोग पहले ही कुछ चीज़े सोच के बैड़ जाते हैं कि या, ऐसा ही होगा, you know, जैसे बहुत सारी चीज़े होती है, ठीक है, तो वह preconceived notion है, यानि conceived means कि आप ऐसी धारना, yes, the right word, धारना कड़ के बैड़ जाते हो दिमाग में, so that is what is, कि ऐसा मतलब पहले के very cute, right, तो यहाँ पर ऐसा लग रहा था जब उन्होंने अपने सामने देखा उतरने इसको, जैसे कि ए छोटू सा ड्रागन जो है, वो उस बोरी से बाहर आया हो, head to the tip of the tail, coated with symmetrical pointed scales of mud armor, between whose tips was visible, a soft, well-weight fur like that of a chocolate brown mole, क्या दिया हुआ है, कि उसके जो head है, सरसले के tip of the tail, यानि बिल तरीके से covered था, किस से covered था? symmetrical, symmetrical मतलब एक जैसे, pointed scales, बिल्कुल ऐसा लग रहा था कि बिल्कुल नुकीले-नुकीले से scales बने हुआ है, और ऐसा था कि जैसे मिट्टी की एक shield बनी हो, armor का मतलब क्यों होता है, shield, protective एक layer, तो वैसा ही सा लग रहा था कि जैसे मिट्टी की पूरी पूरी उसने shield बना के रखियो अपने protection के लिए, और between those tips was visible, और उसके बिल्कुल बीच-बीच में जो ये scales थे, उसके बीच-बीच में visible था, छोटा-छोटा था, soft, well-weight fur, क्योंकी इसका बहुत ही furry सी body होती है, मुलायम soft सी, तो वैसा soft-soft fur जो है, वो थोड़ा-थोड़ा द तो बिल्कुल ऐसा लग रहा था जैसे वैसा है वो, यह है है के पूरी तरीके से, मिट्टी-विट्टी से वो गिरा हुआ था, पैनी वानी रहता है, तो बहुत ही गंधी तरीके से उसकी पूरी बाड़ी थी, like, मिट्टी-मिट्टी, और वो अलग बात ही कि बहुत था था और वो भी हम पढ़ने वाले हैं, clear? सबसे फ़हले Medivally Conceived और आमर का मीनिंग बता देती हूँ Medivally Conceived means an imagination of the Middle Ages यानि की Madhyakal की एक कलपना की ड्रागन हुआ करते हैं, वैसा कुछ नहीं होता, ठीक है? आमर is the metal coverings of formerly won't to protect the body in peril, that is एक कवच, है न, एक कवच जो पहना होता, तो ऐसा लग रहा था कि मिट्टी का एक कवच बना हुआ है उसका, एक शील्ड बनी हुई है उसके उपर और फिर उसके बीच में कहीं कहीं इसका सौफ्ट सा, क्यूट सा फर नजर आ रहा था, clear? जैसे ही साफ ओपन किया, तो जो ओटर है वो एक दम से बाहर आ जाते है उस पर श्पेड, और ओटर को क्या लगता है कि और चोटी-चोटी मतलब हर टिप्स के बीच में कहीं कहीं पर ऐसे सौफ्ट पर दिखाई दे रहा था उसका, जो ओर जिनल उसकी निकल कर बाहर आ गया, तो जो ओटर है वो एकदम से जो फ्लोर है उस पर बाहर आ गया, क्योंकि ओविसली जिस अनिमल को एकदम सा इतनी देर तक बंद करके रफोगे एक बोरी में, तो खुश हो जाएगा ना कि इसको बाहर आने का मौका मिल रहा है, तो बिलकुल बाहर आ इसका फर है और वो भी चॉकलिटी ब्राउन कलर का, फर चॉकलिटी ब्राउन रंग के चाचंदर की तवचा जैसा दिखता था, येस चाचंदर is what we call a mole, ठीके मोल का एक नाम है क्या? चाचंदर, clear? Okay, he shook himself half expected a cloud of dust, अब आपने देखा होगा कि कभी भी आनिमल्स जो है, अग जब उसने अपने आपको हिलाया, शेख का पास्ट है शूक, तो जैसे आपको हिलाया ना ओटर ने, तो जितना expected था ना, कि मतलब इतनी मिट्टी निकलेगी, उसका तो आधा ही निकलाया, मतलब इतनी मिट्टी थी उसमें, so half expected a cloud of dust, यानि कि मतलब ऐसा नहीं बोलेगा, ज जितना आधा expect भी नहीं किया होगा, इतनी ज्यादा मिट्टी निकली, ओटर से आए, होब क्लियर हो रहा है आपको, यह point कि ओटर में इतनी मिट्टी थी बस यह आपको ध्यान में रखना है, Was not for another month, managed to remove the last of the mud and see the otter as it were in his true colors, और यहाँ पर ओधर कहते हैं, कि पूरा अगला महीना चला गया, पूरा महीना, एक मन्थ लग गया पूरा, कि वो, you know, otter को पूरा साफ कर सके, यानि इसको clean करते हैं, तो एक-एक मिट्टी का कन भी जो होगा, थोड़ी बहुत भी मिट्ट वो भी पूरी साफ करने में कितना टाइम लग गया, पूरा एक महीना लग गया, यानि इतनी मिट्टी थी otter में, as like in his true colors, true colors मतलब जैसा वो असलियत में दिखता है, वैसा देखने को इनको around एक महीने बाद मिला otter, ठीकि उसमें इतनी मिट्टी थी और वो सब साफ करने मे टाइम लग गया, मिजबल as I called the otter of a race previously unknown to science and was at length Christian by zoologist, Lutro, Gale, Perse, Piscilleta, Maxvilli, or Maxwell's otter, अगर अभी zoology पड़ी है तो आपको पता होना चाहिए कि भई ऐसे नाम होते हैं, जैसे हम लोग के भी होते हैं, Homo sapiens, human beings को बोला जाता है, Homo sapiens, वैसे ही हर किसी का एक scientific name होता है, तो किसने रखा है ना, author ने, of a race previously unknown to science, और ये किसी को पता ही नहीं था, कि ऐसा करके भी कोई जानवर होता है, ऐसे otters भी होते हैं, and was at length Christian, और फिर बहुत टाइम बाद जो है, इसका नाम रखा गया, what is Christian, नाम करण, ठीक है, तो इसका नाम रखा गया, by the zoologist, और नाम क्या र सबसे बहले, Christian का मीनिंग पढ़ लेते हैं, Christian means name, यानि नाम रखा गया, किसी भी चीज का अगर नाम रखा जाता है कुछ, तो उसे हम कहते हैं, क्या Christian, तो यहां पर जो otter है, उसका नाम रखा गया, by the zoologist, यह पर्टिकुलर नेम, नूच्टोगे, पर स्पिसलेटा, माक् प्रणिनेंस, cleaning and washing to bring out his actual colour, उसमें अपना आपको हिलाया, शेक किया कि जो भी मिट्टी है उसकी ओपर से, वो निकल के बाहर चली जाए, मतलब पुरा साफ हो जाए, बट इतनी जल्दी होना नी था, एक महीना लग गया, एक और महीने बाद कि यह उनो ऐसा कुछ हुआ कि व क्लियर हो गया ओके मिजबे विलॉंग तू रेस ओफ ओटर्स दाट है बहुत टाइम तक तो पता ही नहीं था लोगों को कि ओटर करके भी आने मल होता है फिर बहुत टाइम बाद जोलॉजस ने पता किया कि हां भी यह यह रेस है और फिर उनका नाम रखा नेम लिट्रो गेल पॉस्पिसलेटा माक्सविली या फिर माक्सवेल्स ओटर्स उन्होंने इससे चुटकारा पाने के लिए खुद को हिलाया लेकि इससे मतलब धूल से और उसका असली रंग लाने के लिए लगातार सफाय उधुलाई में एक और महीना लग गया यानि कि यहां पर ऐसा हुआ कि पहले तो उसने खुद को हिलाया तो मिट्टी-मिट्टी किर गई उसके बाद उसको फिर खुद नहिलाना पड़ा उसको पता है और फिर जाके उसकी क्लीनिंग हुई लेखक ने नाम रखा मिजबिल और लेखक ने क्या नाम रखा ओटर का मिजबिल मिजबिल उद्बिलाव की नसल से सम्बंदित था हाली में एक प्रानी विदो द्वारा हो जा गया था जिसका नाम Lutugale, Purse, Piscillatea, Maxfilly या Maxfail का उद्बिलाव रखा गया तो Mitchbill बहुँट टैम से कैसी नसल थी इनकी कि लोगों को पता ही नहीं था बढ़ जब पता चला तो जोलोजिस ने इनका नामकरंड किया नामकरंड भी करने के पाथ इतना बड़ा नाम दिया और उसके लावा क्या नाम दिया ? Maxwell का उद्बिलाव या Maxwell's otter इजी, डान, ओके चलो फर्स्ट वेनिफोर आज मिजब वोज नीदर हॉस्टाइल नौ फ्रेंडली अभी जब ऑटर आया है ऑथर के पास तो पहले 24 गंटे तो उसका कोई रियाक्शन ही था ऐसा थोड़ी होतार पहले 24 गंटे में आपके फ्रेंच बन जाते हैं थोड़ा मतलब दूर रहने लगते हैं या कभी कुछ अग्रेसिव होते हैं कभी कुछ बिल्कुल रियाक्ट नी करते तो ओटर का क्या था था ना कि पहले 24 गंटे जब था ओटर के साथ ना तो वो हॉस्टाइल था यानि ना तो वो ऐसे एनिमी जैसा दुश्मन जैसा भीव कर रहा था ना ही वो दोस जैसा हो गया था यानि बिल्कुल बीच में था वह इंटरेस्टेड है भी नहीं भी तो वैसा कुछ करके रियाक्शन था किसका ओटर का वह simply aloof and indifferent choosing to sleep on the floor as far from a bare as possible और बहुत aloof और अलग अलग रहता था बहुत ही alone रहना पसंट था उसको author से दूर रहना पसंट था author को तो वह author था ऐसी बहुत दूर रहना था author से और उसको सोना भी था अगर तो वह ऐसे सोता था ज़ित ऑशर का बेड है तो बेड से बहुत दूर पर सोएगा, यानि कि गाप होना चाहिए, क्योंकि अभी दोस्ती नहीं ही न, अथर से तो इतना जदा भी गुलना मिलना नहीं हुआ है, तो इसलिए वो थोड़ा दूर ही रहना पसंद कर रहा था The second night, Mijbill came on to my bed in the small hours and remained asleep in the crook of my knees until the servant brought tea in the morning Now what is the second night? यह पहले 24 गंड़ी की बात है, अब अगले दिन जब रात होती है, तो Mijbill जो है वो जाकि बेड पर सो गया author के, यानि वो खुदबा खुदा friendly हो रहा है उस soft space को crook कहा जाता है, ठीक है? तो वो ऐसे घुटना मोड़ के सो रहे होंगे author, तो वो जो छोटा सा soft space होता है, वहाँ जाके author सो गया Until the servant brought tea in the morning, कब तक सोता रा वहाँ पर? जब तक जो वहाँ पर helping hand थे, servant थे वो चाय लेकर नहीं आए यानि कि अब author के साथ घुल मिलना है लग गया था, कौन? ओटर, clear? All right सब सब पहले hostile का मिनिक पढ़ लो, hostile means unfriendly यानि विरोधी, तो ऐसे विरोधी नहीं कर रहा था, कि नहीं को आपको आपको नहीं रहना है आपे, नहीं दोस्ती कर रहा था aloof and indifferent means keeping a distance, यानि थोड़ी दूरी बनाए रखना, that is, अलग और उदासी, बहुत अलग अलग रहना और उदास रहना, that is what is, author follow कर रहा था फिर crook of my knees means soft inside part where you bend your knee, जैसे आप अपना घुटना मोडते हो, तो भिलकुल soft inside जो पाट होता है उसे कहता है, नरम अंदर का हिस्सा जहां आप अपना घुटना मोडते हैं, तो उसे कहा जाता है, crook of one's knees, और वहीं पर जाकर ये author सो गया, clear? Okay, during the day he began to lose his apathy and take a keen, much too keen interest in his surroundings और फिर जब वो सुभा हुई, चाय लेकराए, जो भी helping hand take, उसके बाद author ने start किया, वो अपनी जो apathy थी, कि मतलब नहीं रहना है, यहां पर ना पसंद करना चीजों को, वो सब धीरे दीरे खो रहा था, और फिर अपने आसपास की चीजों में उसने interest लेना चालू किया, कि इस तरी के इस author के हो जाएगा, close हो जाएगा author के, clear, okay, apathy का meaning है, absence of interest, यानी उदास सीमता, किसी भी चीज में अगर आपको interest नहीं है, that is, आप उदास हो, that is, what is, apathy, clear, alright, start, was at a distance on the first day, अब यह जो author है, वो पहले दिन तो मतलब दूर दूर रह रह था, किस से author से, second day slept with author in his bed, lying on the crooks of his knees, और फिर दूसरे दिन पड़ा पड़ से author के बेड़ पर जाके, उनकी बिल्कुल घुटनों के बीचो बीच जाके, सो गया, began to know his surroundings better on the third day, और तीसरे दिन से अपने आसपास की जो दुनिया है, वो देखना चालू की, तो आप देख रहे हो, जब कॉल कनेक किया थ तब भी बताया है, first day क्या हुआ, second day क्या हुआ, third day क्या हुआ, यहाँ पे भी order का क्या reaction था, first day, second day, third day, वो आपको clear रखना है, done, okay, पहले दिन दूरी पर था, तो वो author से पहले दिन बहुत दूर दूर रह रह रहा था, कौन author, दूसरे दिन लेखा के साथ उसके बिस्तर प किस के साथ, author के साथ, clear, okay, made a bony belt for him, body belt, why I am saying bony belt, body belt for him, took him on a lead to the bathroom, where for half an hour he went wild with joy in the water, plunging and rolling in it, shooting up and down the length of the bathtub underwater and may he enough slush and splash for a hippo, क्या दिया हुआ है, बहसा ही चीज़े दिवी हैं, देखो, made a body belt for him, देखो, जब आप नया pet लेकर आते हो, आप डॉग लेकर आ जैसे, तो आपने उनके लिए एक belt लाते हो, वो बेल्ट से फिर आपके आपके पकड़ के लेकर जा सकते हो, आदावाइस क्या होगा, अभी लीडर की तरह लीड करना कि आजो अब बात्रूम लेकर जाना तुमको, तो वो ऐसे उठा कर उसको लेकर जाते हैं, और वो उनके पीछे-पीछे कहा चला जाता है, बात्रूम में, यानि कि जहां पर उसकी बेदिंग होगी, जहां वो नहा सकता है, वेर फॉर हाफ एन आर, शूटिंग आप य Industry ओं से लूटरूम लेंज कर आफ नषन चारता है आतो आफ चै लोट जाना ऽे लूटरूम आप अच़हीतु रूटरूम भशाब बाषन कर है के जो हम चाया चाब प्र उपर ओवाजे कर लोटे एड बात कर रहे हैं ऐसे ही और दे और चछाबन टूब नहीं पुबने वाला जो अक्ट होता है तो पानी में दूबदूम के रूपर अबार थिरा इस एड़ से करके जूबते है थिप्त आहे फिल दूबते है तो अचैनी सोड़ज ॸिबहारा थिए पानी में इंजॉई करना अगताई पर वहां के bathroom में और चलो author made a belt for the otter अब author चाहा रहे थे कि वे उसको अब lead कर लेकर आएंगे तो उसके लेक बेल्ट बनवाते हैं took him on the lead wherever they went और फिर उसको अपने पीचे पीचे लेके जाते हैं जहां पी जाना है तो उसको lead करना पड़ेगा ना आओ मेरे पीचे आओं को यहां जाना है तो इस तरीके से होता है first took the order into the bathroom discovered died playing with water तो सबसे पहले इसको बास्रोम में लेके गए और वहां पर author को पता चला कि otter को पानी से खेलना बहुत जादा पसल है क्योंकि वो बहुत enjoy कर रहा था पानी को तो otter बड़े मज़े करता है पानी में clear? ok लेखक ने उद्बिलाओ के लिए एक belt बनाई वे जहां भी गए उसे आगे ले गए सबसे पहले उद्बिलाओ को बाथरूम में ले गए खोजा की पानी से खेलना उसे बहुत बहुत पसल है च्छानी पाया कहना चाहिए दर्याइ-गोडी की तरहा पानी में लुटक नोड़कता रहता था जैसे कि ADर्याइ-गोडी को पसंद दर्याइगोडे कुद्ञा है पानी में घूमला पानी में उपनी चे होना रोल करना वह तो भलकि एक्स्टेंडेर एंड रड़ प्लेस तो अधर बोलते कि यह न यह विशेश्टा है क्यों को हरेक पानी के जो बूंद है लेका सा कहा जा सकता है सो-to-speak मतलब कहने के लिए एक्स्टेंडेर एंड पानी की फैली होनी ची और हर जगा होनी ची ऐसा होता है अब है बिलकोल ऐसे सोफेस्टिकेटर एक ही जगा पानी आपको यही नाना है नहीं और उसको क्या ची अचिए हर जगा पानी हो पहला हुआ हो पानी बतलाल बिलकुल ऐसा हर जगा होना ची प्रेड़क्ट जैसे कि वो जो पानी बोल है या बकिट है बाल्टी है या कोई वैसल है जिसमें भी वो नहलाते थे ओटर को तो वो पूरी तरीकी से उसको उल्टा देते थे यानि पूरा पलट देते थे ताकि पानी क्या हो हर जगा पहल जाए और अगर वो पानी का जो भी बोल है या जो भी बकिट है उसे अगर टर्न नी कर सकते तो असके अनदर बैढ़ जाता है और सचाप चाप करते हैं कि पूरा जो पानी है वो बिल्कुल बाहर आजाना चाहिए या पानी बाहर होना चाहिए that is what is the philosophy of water भी उसको यही चाहिए water must be kept on the move and made to do things when static it is wasted and provoking यानि water का यह मानना है कि भाई यह पानी अगर है तो वो move करता है रहना चाहिए पानी में movement होनी चाहिए static यानि रुका हुआ पानी, थमा हुआ पानी पसंद ही नहीं कि इसको water को उसे चाहिए पानी हर जगा फैला हुआ हो and provoking यानि की sort of you know पानी अगर static होता है यानि रुका हुआ होता है तो इससे water जो उनको लगता है कि पानी waste हो रहा है या फिर उस वज़े से उनको गुसा आने लगता है पानी रुका हुआ क्यों है उसको हिलाने के लिए movement के लिए पूरा पानी पलड़ देंगे तो पानी बहता रहेगा या फिर उसके लिए बैट के छप छप करेंगे तो वो चीजें water को बहुत जादा पसंद है clear? Okay, चलो सबसे बहुत मेनिंग टिक लेते हैं so to speak और provoking का so to speak means as it were only could say this like ऐसा बोल सकते है ऐसा होता थोड़ी पानी को कैसे पहला होगे like extend कैसे करोगे so बात करने के लिए और provoking means causing anger or some other reaction जिससे गुसा आए या जिससे आप बहुत ज़दा अलग negative react करो that is what is कोई भी चीज जो उत्तेजित कर देती आपको उत्तेजक कुछ भी हो that is provoking clear? okay a characteristic of orders have fun with still water orders का एक characteristic एक विशेशता है कि भी या पानी उनको मज़ा आता है so like they are like या पानी में मज़े करने they played with it and splashed it till the last drop in the bowl like orders का यह है yeah specifically midge की अगर हम बात करें तो उसको भी आई है कि पानी जो है हर जगा फैल जाना चीए बिल्कुल पानी बचना ही नी चीए बोल में हर एक आखरी बून तक उसको बस मस्ती करनी है orders light moving water मतला क्योंकि बहता हुआ पानी जिसमें movement हो वैसा पानी बहुत पसल है कि इसको? orders को when saw still water seem that he got angry and would sit in it splash it and try to over turn it from the bowl और जब पानी ऐसे still water में वो बैठा हुआ रहता है तो ऐसा लगता था जिसमें बहुत गुस्से में आ जाएगा यह नो मतला पानी अगर रुकावद एख लिया तो ओटर को गुस्सा आ जाता था तो उसमें बैड़े आता था पानी इदर उदर फैला देना उसके में movement लाना यह सब चीज़ें water को बहुत पसंद थी clear? okay उद बिलाव की एक विशेश था शांत पानी के साथ मजे करना उन्होंने इसके साथ खेला और कटोरे में आखरी बूंद तक इसे छड़क दिया यानि कि हर एक बूंद को वेसनी करना उसके साथ खेलना है उद बिलाव को भैता पानी बहुत पसंद था जब शांत पानी देखते थे ऐसा लगा कि वह क्रोधित हो गया है या उसमें बैट जाएगा उस पर चीटे मारेंगे और उससे कटोरे से उलटने की या पलटने की कोशिश करेगा यानि ओर के लिए पानी रुका हुआ यानि गुस्से का रीजन पानी अगर रुका हुआ है तो उसमें बैड़ जाएगा उसको पूरी तरीके से पहला देगा और इस तरीके से ओर्टर को पानी के साथ खेलना बहुत-बहुत अच्छा लगता है Clear? Okay Two days later, Mitch Bill escaped from the bedroom अभी हुआ क्या? अभी तो मतलब वो मस्ती वस्ती कर रहा है तो दो दिन बाद क्या होता है? कि दो दिन बाद Mitch Bill जो है वो उस bedroom से भाग जाता है, escape कर जाता है यानि वहाँ है ही नहीं क्यों भाईया कहां चला गया? Let's see that author entered, author जो है वो जाते हैं देखते हैं कि भाईया कहां गया Mitch Bill turn to see his tail disappearing round the bend of the corridor that led to the bathroom तो भाईया ऐसा था कि जैसे अगर आप कहीं भी जैसे रूम है ठीक है? तो रूम में जहां भी bathroom होगा तो असा था न turn करते हो तो आप फिर जाओगे तो वैसे ही बोला है कि जैसे वो turning जो end था न वहाँ पर tail या पूछ दिख रही है किसकी order की तो वो ले देखे बस वहीं बाथरूम में पहुच जाता था क्योंकि उसको पानी से खेलने का बड़ा शौक है तो वही चीज़ देखिए ऑथर ने की बस अब इसको मिल गया भी है एक reason खुश रहने का और वो है पानी और जब तक ऑथर अबहाँ पहुचते हैं कि भाटर कर के आ रहा है बाथरूम में तो उन्होंने देखा कि वह बाटब के बिल्कुल कोने पर बैठा हुआ है I am fumbling at the chromium taps with his paws और अपने paws से जो भी chromium taps यानि जो नल है उसको बस मारे जा रहा है क्योंकि उसको यह लग रहा है कि भी हम इसको open करू पानी कैसे आता है Fumbling और chromium का मिनिंग देखते है Fumbling means trying to do something in a clumsy manner Like something जो आपने से टोल रहे हो Very messy, clumsy manner पस कोई भी चीज करे जा रहे हो It's not organized Like proper way में नहीं कर रहे हो बिल्कि आसी मारे जा रहा है कहीं पे भी ताकि वह नल खुल जाए So, aasa clumsy सा तरीका होता है HodgePodge उसे कहते है Fumbling Chromium एक metal है जिसके नल बने होता है So, hard white metal used to make taps और ऐसे लिखते हैं Chromium taps Clear? Okay Author amazed in less than a minute Had turned the tap Far enough to produce a trickle of water और author जो है वो बहुत ज़्यदा surprised हो जाते है Amazed क्या है? Surprised का एक और word So, author surprised हो जाते है Chalk जाते है ऐसा क्यों? क्योंकि जो author है उसको आधा मिनिट भी नहीं लगा और उसने इतना तो tap open कर लिया था इतना नल तो चालू कर लिया था जिससे at least एक trickle of water यानि थोड़ा भहत पानी की जो stream होती है वो आ सके After a moment or two Achieve the full flow But उसने give up नहीं किया भई, author क्या करता है? अलगा था tap को open कर रहा है Finally, पूरा full flow पानी का यानि जो पूरी speed पे पानी आता है वैसा आने लगा Had been lucky to turn the tap the right way But author एक यूनों लखी था क्यों? क्योंकि वो अगर दूसरे साइट पे turn करता tap को तो बहुत टाइट हो जाता खुलता ने बड़ उसने right जगे पे उसको tap की, मतलब turn किया था ताकि पानी जो है वो properly आ सके Sometimes screw it up, still tighter, chittering with irritation and disappointment at the tap's failure to cooperate अब यहापे क्या दिया हुआ है? कि कभी-कभी ताइसा होता था कि वो पूरी चीज़े खराब कर देता था पूरा उल्टी जगे पे टर्न करता था, tap को तो बहुत टाइट हो जाता था अभी टाइट हो गया तो उसके लिए खुलने में और दिक्कत हो तो बहुत ज़दा इरिटेट हो जाता था कि मतलब यह जो नल है यह मेरे साथ corporate नहीं कर रहा है corporate, corporate ठीक है तुझे नल है मेरे साथ corporate नहीं कर रहा है मेरा साथ नहीं दे रहा है और इस तवज़े से पानी नहीं आ रहा है तो order को पस चीज की लगती थी भही बहुत ज़दा इरिटेशन हो जाता था कि पानी बसाना चीए उसको हमेशा पानी चाहिए to play, clear? okay चलो, trickle और chittering का बन्दल बताते हूँ, trickle वैसे बहुत प्यारा वड़े, you should know this so flow in a small stream, यानि भून भून करके जब पानी गरता है न, tap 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 that is what is trickle in English, ठीक है next है, chittering, make a twittering और chattering sound like chichi type का वातलब ऐसे sound निकाला तो author वैसी आवाजे निकालते थे, जब वो irritate हो जाते थे कि पानी नल से बाहर क्यों नहीं आ रहा है, clear? okay two days later, order became escaped alone to the bathroom and tried opening the tap with his pause अब दो दिन बात क्या होता है, खुद बखुद order जो है, वो बाधरूम की तरफ चले जाते है और बहाँ पर जाके अपने pause से कोशिश करते हैं कि वो नल खोल सके surprisingly, managed to open the tap enough to get a trickle of water और author बहुत शॉक्ट थे कि इतना चोटू सा ओटर नल को सही तरीके से open कर रहा है ताकि पानी आ सके then more to get the full flow, since he started by turning it in the right direction और क्योंकि वो सही direction में turn कर रहा था नल को तो पानी जो है full flow पे या पूरी speed पे बह रहा था वो twist it tighter by moving it in the wrong direction and ended up being disappointed when water did not flow from it कभी-कभी ऐसा भी होता था, अनलकी होता था water तो वो गलत direction में नल को turn कर देता था जिस वज़े से वो टाइट हो जाता था और उस वज़े से फिर पानी आता नहीं था and इस वज़े से water बहुत ज़धा disappoint हो जाता थे, clear, okay दो दिन बाद उत बिलाव अकेले बाथरूम में भाग गया और अपने पंजों से नल खोलने की उसने बहुत कोशिश की हैरानी की बाद यह है कि नल को इतना खोलने में काम्याभी मिली कि पानी की एक भूंद भी निकल सके लए शोकिंग है कि नहीं कर पाते water वो पर उसने वो कर लिया फिर पूर्ण प्रभाप्राप्त करने के लिए और अधिक के बाद से उसने इसे सही दिशामे मोर कर शुरू किया गलत दिशामें घुमाकर उसे और जोर से घुमाता था और जब उस में से पानी नहीं भैता था तो वो निराश हो जाता था यानि कभी तो रई डिरेक्शन में ओपन करके पानी आ गया अब वह इतना तो एड़ाप्ट हो गया था कि अब वह जो बेल्ट है उससे लिए जाने की सुरत नी पड़ती थी बल्कि अगर वह बोल भी देती थी कि मिज काम या मिज आ जाओ तो वह उनका नाम सुनके ही पीछे-पीछे ओतर के चला जाता था और मिज का टाइम जो है अब आप कभी अपने देखा हो तो ऐसी करते हैं अब आप कभी अपने देखा हो तो ऐसी करते हैं पेट जो बॉल है उसको अपना एकदम से हैट टरं करते हैं और फिर हिट करते हैं दर वह कही नहीं जाती है तो वैसे इसको मुझा आता था कि वह एक पुश्ष फ्लिक मतलब एक बहुत बड़ा फोर्स ठीक है को मारता था ताकि वो इधर उदर हवा में जाए और वो बहुत जिदा खुश हो जाए और उसको गेम खेलना बहुत पसंद था वो इधर उसको एक जटका मारेगा अपने नेक से ताकि वो इधर उदर जाए तो इस तरीके से वो एकी बॉल से अपना बहुत जादा टाइम जो है स्पेंड कर लेता था उद बिलाब ने बिना लीट के लेख का पीछा करना स्टार्ट कर दिया या शुरू कर दिया उसका नाम लेने पर उनके पास आता था खेलने का उसे बहुत जादा शौक था और अपना अधिकान समय वा गेंद के साथ खेलने उसे पूरे कमरे में घसीटने और धकेलने और उसके पीछे जाने में व्यतीत करता था तो इस तरीके से बहुत ही मजानी लाइफ थी किसकी ओटर की clear? okay real play of an otter when lies on his back movement and juggles with small objects between his paws but एक जो real game होता है असली जो game of otter के लिए हो ये था कि वो अपने back की तरफ ऐसे लेट जाएगा है ना when lies on his back movement यानि पीछे पीट के बल वो ऐसे लेट जाएगा और फिर उसके जो pause होते है उसे वो juggling करता है जगलिंग के होता है वो अपने देखा होगा कि वो नहीं ऐसे पूरा ऐसे चीजे घुमाते है या इधर से फिकते हैं तर सकेच करते हैं यह जो game होता है इसको juggling कहता है तो वो भी ऐसी जो भी छोटी-छोटी चीजे होती थी उसके साथ से juggling करता था और उसको बहुत मज़ा आता था rolling two or more of them up and down his white यानि जो क्या बोलते हैं कंचे हैं उसको दो या तीन कंचे जो हैं वो अपने से बिलकुल फ्लाट सा जो उसका पेट था बैली था उस पे रख देता था और ऐसा होता था कि कभी वो गिरते नहीं थे कंचे वो इस तरीके से मतलब खेलता था उन marbles के साथ तो बिलकुल प्रो था वो गेम खेलने में ओटर वो यह समझाना चाहता है clear okay सबसे बहले जगल का मिनिंग पढ़ लेते हैं जगल means continuously toss into the air and catch a number of objects so as to keep at least one in the air by handling the others मतलब इतनी खतरनाक definition मैं पहले बिता देते हूं जैसे ये एक, दो, तीन, तीन, चार चीज़े ठीके मतलब ऐसे बहुत सारा हो ले लेते हैं और वो ऐसी करते हैं एक हवाम फेकते हैं और एक हाथ से catch करते हैं फिर एक हवाम फेकते हैं तो यह जो गेम होता है this is what is juggling clear और ऐसा ही को उच ओटर करता था done? okay ओटर is generally known to be fond of lying on their backs and juggle with objects between the paws like usually उसको जो पसंती चीज़ वो यही थी कि वो अपने पीट के बार लेट जाता था और जो भी चीज़े होती थी उसके साथ juggling करता था इस तरीकी से खेलता था Midge loved engaging himself with marbles and never dropped one on the floor बहुत अच्छा लगता था उसको marbles यहां कंचो के साथ खेलना और कभी भी ऐसा नहीं होता था कि एक भी marbles वो फ्लोर पे गिरा दे वो take two or more marbles and roll them on his wide flat stomach और वो अपने बिल्कुल एक जो बिल्कुल फैला हुआ बिल्कुल पतलूसा चप्टा सा जो उसका stomach था उस पे marbles रखके वो खेलता था and एक भी marbles नहीं गिरता था he was that good at it clear? okay उद बिलाफ को आम तोर पर पीट के बल लेटने और पंजो की बीच की वस्तों से जगलिंग करने के लिए बहुत मज़ा आता था Mitch खुद को कंचो से उलजना पसंद करती थे और कभी भी एक को फर्ष पर नहीं गिराते थे दो या दो से अधिक कंचे लेकर अपने चौड़े सपाट पेट पर उन्हें रोल करता था तो यह था भया उसका गेम खेलने का तरीका जो बहुत ही ज़दा डीटेल में आपको डिस्क्राइब किया गया है क्लियर ओके चलो नेक्स देखते क्या होता है ओ डन इसका मतलब आपका फर्स और सेकंड पार्ट दन है अभी भी स्टोरी बहुत बच्ची हुई है ठीक है अभी तो बहुत मजा आने वाला है फ्लाइट में जाएंगे यह बहुत इंट्रस्टिंग सी जर्नी होगी बट वो आपको अगले वीडियो में फ़सर चलेगा बिकस वो हो जाएगा पार्ट टू बिकस नहीं तो यह बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाता है और वो मैंने चाहती इसलिए फर्स और सेकेंड पार्ट डन है इस स्टोरी के अंतर का विच इस टोटली एक पहला भाग मिजबिल्द ओटर का अब जो सेकेंड पार्ट है जहां थर्ड और फॉर्थ स्टोरी पड़ेंगे वो आपको मैं अगले वीडियो में बताने वाले हो अब फटबर से बता देती हूं कि वेबसाइट कैसे विजिट करना है वीडियो आपके सामने आजाए तो बेस्ट ऑप्चिन है कि आपको विजिट करना चाहिए वेबसाइट ऑफ टे चानल करना क्या है उसके लिए बच जाओ गूगल पे टाइप करो मागनेट ब्रेंज डॉट कॉम जैसी वेबसाइट उपन करोगे ये पेज डिस्पले होगा अब इसी पेज पेज पे आपको जाकर बस सिलेक करना है वाटेवर यू वांट तो स्टाडी जैसे इंगलिश मीडियूम का कुछ पढ़ना है क्लिक कर दो हिंडी मीडियूम क्लिक कर दो क्लिक करो जैसी क्लिक करोगे आपके सामने जो भी चापटास एंगी उस चाप्र पे गिलिच गरो जिसका भी वीडीयो देखनाиваем सब पने किसी ब़ी च्लिक क्या एनके सामने ऊसामने वीडियो का अंवानड़ा न का जो अप्लीर रिविजिन और शरा तो इतना आसान होता है वीडियो तक पहुचना just by few clicks clicks और इस तरीकी से few seconds में आप अपने रिस्पेक्टिव वीडियो तक बहुच सकते हैं clear so definitely visit करना है क्या website magnetbrains.com all right so this तरीकी से हम आचुके हैं आज की वीडियो के discussion के अंत में I hope आपको सारी चीज़े clear हो गए है अभी भी story का बहुत major part बचा हुआ है जो हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे बट अभी के लिए अगर इस story से related यानि first और second part से related कोई भी अगर doubt है तो कहां mention करना है भई comment section में mention कर दो और अगर कुछ भी ऐसा होगा जो मुझे लगता है कोई question answer में include करना है मैं आपको उस वीडियो में ख्लियर कर दूँगी साथ हम पहुच चुके हैं आज के वीडियो के अंत में बट हम बहुत जल्द मिलने वाले हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ तब तक खुद का सबका ध्यान रखिए थांक्यू सो मुश पर वाचिंग